हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और आज हम यहाँ पे अपने लास्ट chapter पे पहुँच गए हैं, जो है close a sale in pharma franchise marketing. हमने लास्ट chapter में डिस्कस किया था कि कैसे फ्रेंचाइजी क्वेरीज को हम follow-up ले सकते हैं, कितने टाइप्स होते हैं फ्रेंचाइजी क्वेरीज के, तो उसी के बारे में डिस्कस किया था। यहाँ पर कैसे हम फाइनलाइज कर सकते हैं और अपनी सेल को अपने रेगुलर क्वेरी को follow-up किया है, आपने उनसे कांटेक्ट किया है, और जिस तरह हमने क्वेरीज के टाइप्स के बारे में पिछले chapter में डिस्कस किया था, तो सभी क्वेरीज में से कुछ हमारे distributors में कन्वर्ट हो जाएंगी, कुछ नहीं होगी। तो ये एक पार्ट है हमारे follow-up का, इस game का। सभी क्वेरियाँ sales में या आपके distributor में कन्वर्ट नहीं हो सकती। Pharma franchise marketing में जनरली हम यही मानते हैं कि जो क्वेरीज आपके पास खुद आ रही है, आपके प्रमोशन से, एडवर्टाइजमेंट से खुद आपको कांटेक्ट कर रही है या आपको क्वेरी सेंड कर रही है, तो वो ज़्यादा चांसेज है कि वो आपके टर्म एंड कंडीशन पे काम करे और जल्दी आप उसको कन्वर्ट कर सको अपने distributor के रूप में। और हमसे हम अप्रोच करते हैं कि आप हमारी क्वेरी ले लो, हमारी फ्रेंचाइजी ले लो या हमारी डिस्ट्रीब्यूशन आप ले लो, तो वो अपनी टर्म एंड कंडीशन हम पे इम्पोज करने की कोशिश करते हैं कि भाई इतनी हमें क्रेडिट टर्म आ रही है, इतना हम मतलब जो भी उनकी टर्म एंड कंडीशन है उन पे वो काम करने के लिए ज़्यादा राज़ी रहते हैं कि आप मटेरियल दे दो, जब बिकेगा तब आपकी पेमेंट कर देंगे। तो आपको यही ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने बिजनेस को प्रमोट करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपकी वेबसाइट पे जाए या आपके आपको क्वेरी डाले, जिसको भी नीड होगी वो आपको क्वेरी डाले, तो जल्दी चांसेज है कि वो कन्वर्ट भी जल्दी होगा और आपकी ही टर्म एंड कंडीशन पे काम करने के लिए ज़्यादा रिलायबल रहेगा। जैसा कि हमने पिछले अपने chapter में डिस्कस किया था कि आपको सभी पार्टीज के साथ follow-up करना ज़रूरी है। तो जो prospect आपकी जो company है उसमें इंटरेस्ट लेते हैं और आपको ऑर्डर देते हैं आपके साथ एसोसिएशन के लिए, आपको लगता है कि ये इंटरेस्टेड है, ये हो सकता है, तो आपको आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके बाद क्या बनती है कि आप उनको कंप्लीट प्रोसेस को समझाइए, एग्रीमेंट का, मोनोपोली राइट्स का, क्या लाइसेंस रहेंगे, क्या एग्रीमेंट रहेगा, कैसे आपको क्या क्या आपको फॉर्म फिलिंग करने में क्या क्या इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी। तो सभी डॉक्यूमेंट्स की और लाइसेंसेस की उनको क्लियर आपको डिटेल दे दीजिए कि क्या आपके टैक्सेस रहेंगे, कौन फ्रेट पे करेगा और जीएसटी इंक्लूडेड है या इंक्लूडेड नहीं है, ये सब कुछ। प्रोसेस को इतना इजी रखने की कोशिश करिए कि वो ज़्यादा लंबा ना हो और उसमें ज़्यादा टाइम ना लगे, ज़्यादा फॉर्मेलिटी ना हो, ईजी कंप्लीट प्रोसेस होना। जो आपकी टर्म एंड कंडीशन है वो बिल्कुल सिंपल होनी चाहिए, बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, चाहे आपकी पेमेंट की टर्म एंड कंडीशन है, मिनिमम ऑर्डर की है या मोनोपोली राइट्स की है। हो सकता है कि आपकी जो company की पॉलिसी है उसमें आप थर्टी थाउजेंड से कम मोनोपोली राइट नहीं देते या जो भी है उसके हिसाब से वो बिल्कुल क्लियर फैक्ट चाहिए उसमें, ताकि अगर एक बार आप बिजनेस शुरू कर दो उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम आए तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन पॉलिसीज आप बना के चलिए, सब कुछ क्लिस्टर क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर करके चलिए सब कुछ स्टार्टिंग में ही। उसके बाद आप ऑर्डर अपने prospect से रिसीव करिए, जो भी पेमेंट टर्म्स आपके बीच में डिस्कस हुई हैं उसके हिसाब से आप पेमेंट की पॉलिसी आपकी रहेगी।
उससे ट्रांसपोर्ट पूछिए कि कौन सा ट्रांसपोर्टेशन वो प्रेफर करेगा, क्योंकि कोशिश करिए कि जो ट्रांसपोर्ट पार्टी कहती है उसी से मटेरियल डालिए, क्योंकि उसमें फिर थोड़ा सा आपका बर्डन कम हो जाता है। पार्टी को उस वो आपको इतना बर्डन नहीं करेगा अगर दो या चार दिन लेट भी हो जाता है मटेरियल, तो उसी के ट्रांसपोर्ट से आप मटेरियल डालेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। जब आपके पास ऑर्डर आ जाता है, आप पेमेंट टर्म क्लियर हो जाती है आपकी, आप ऑर्डर डिस्पैच कर देते हैं तो फिर वो आपके distributors में आ जाते हैं। सारे प्रोसेस को या तो अगर आप खुद हैंडल कर रहे हो पूरी की पूरी डीलिंग, आप follow-up ले रहे हो पार्टी से, या आप कोई टीम का या sales पर्सन ले रहा है, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मटेरियल डिस्पैच करने के बाद भी वो follow-up लेते रहे जब तक पार्टी को मटेरियल नहीं मिलता, सेफली नहीं मिलता। सबसे मेन बात यही है कि टाइमली और सेफली मिले, क्योंकि नई पार्टीज को ज़्यादा रहता है कि उनको जल्दी माल मिले और सेफली मिले, तो ज़्यादा आपकी रेपुटेशन के लिए, आपकी कंपनी की रेपुटेशन के लिए भी ज़्यादा ही ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि जब पार्टी अगर थोड़े टाइम चल रही है तो मीन थोड़ा बहुत डैमेज आ जाता है तो चल जाता है, लेकिन नई पार्टी पे ध्यान रखना ज़्यादा ज़रूरी है। उससे फीडबैक लीजिए माल मिलने के बाद कि जो मार्केट से कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है या एडिटिव जो उसकी अडेप्टेबिलिटी कैसी है प्रोडक्ट की। तो जब आप पार्टी को मटेरियल मिल जाता है और उसको सेल करना शुरू कर देता है, आपकी पेमेंट भी क्लियर हो जाती है, तो हम मान लेते हैं कि आपने वो सेल क्लोज कर ली है। उसके बाद पार्टी के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करके रखेंगे तो ये आपका रेगुलर लॉन्ग टर्म में आपका बिजनेस उसके साथ जुड़ा रहेगा। यहाँ पे हम अपने pharma franchise कोर्स को विराम दे रहे हैं, रोक रहे हैं। उम्मीद करेंगे आपके पास और भी बहुत सारे टूल्स हो सकते हैं जिनके थ्रू आप, या आपके सबका अपना अपना तरीका होता है काम करने का, तो हो सकता है आपके पास कोई बेटर वे हो ये सब चीज़ करने का। अगर आप चाहते हैं तो हमारे साथ कमेंट में शेयर भी कर सकते हैं, नहीं तो हम उम्मीद करेंगे कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए अच्छी रही होगी। अगर आप एक Pharma Company है, आयुर्वेदिक है या कॉस्मेटिक्स है, न्यूट्रास्यूटिकल्स है या किसी भी सेक्टर्स की है, तो अगर आप फ्रेंचाइजी क्वेरीज के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन क्वेरीज के लिए या retail शॉप की फ्रेंचाइजी के लिए हमारे pharma franchise help dot R G business portal पे अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, या आप डिस्ट्रीब्यूशन लेना चाहते हैं तो वहाँ से आप कंपनीज की डिटेल भी सर्च कर सकते हैं। हमारी वो सर्विसेज भी फ्री है जो दूसरे पोर्टल्स प्रीमियम सर्विसेज देते हैं जिसके लिए चार्ज करते हैं, वो भी हमारी फ्री है। अगर कोई क्वेरी आपके पे से जाती है तो वो केवल आपको ही जाएगी, हम कोई सेल नहीं करते, क्वेरी कुछ नहीं करते, हमारा टोटली फ्री है। हम चाहते हैं कि एक बिजनेस टू बिजनेस नेटवर्क बन जाए जो टोटली फ्री हो, सबके लिए बेनिफिशियल साबित हो। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप वहाँ पे अपनी कंपनी को रजिस्टर कर सकते हो और फ्री में क्वेरीज आप वहाँ से भी पा सकते हो। इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.